अस्सलाम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है कि ठीक होंगे। Welcome to honey funny channel. जी, आज की वीडियो में मैं बताऊंगी कि पिज़्ज़ा की डो किस तरह बनती है और पिज़्ज़ा परफेक्ट किस तरह बनाते हैं। पिज़्ज़ा के जो असल जो मकसद है कि पिज़्ज़ा की डो डो बनाना बहुत मुश्किल होता है। डो का परफेक्ट साइज़ नहीं आता है। इस तरह का आपको पिज़्ज़ा किस तरह मिलेगा जो कि यमी भी हो हम्म, और डिलीशियस भी हो। ये किस तरह बनेगा ये आपको दिखाऊंगी इस
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले लेंगे हम नीम गर्म पानी हाफ़ गिलास, इसमें डालेंगे शुगर वन टेबल स्पून और इसको मिक्स करेंगे। जब ये अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए तो इसमें डालेंगे ईस्ट, वो वन टेबल स्पून भर कर, और इसको अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। किसी भी कंपनी की ईस्ट ले सकते हैं आप। इसके बाद हम मिक्स करने के बाद इसको ढक कर रख देंगे दस मिनट के लिए। टेन मिनट्स के लिए हमने इसको रख दिया है और टेन मिनट्स के बाद ये ईस्ट इस तरह से फूल जाएगी। जब तक अगर ईस्ट नहीं फूलेगी तो समझें आपकी ईस्ट सही नहीं है, तो आपको फिर से रिपीट करना पड़ेगा। हाफ़ के जी मैदा लिया है, मैदे में हमने डाला है नमक हाफ़ टेबल स्पून और cooking oil one table spoon. अब ये जो ईस्ट वाला जो हमारा मिक्सचर था वो इसमें डालकर हम अपना आटा गूंथ लेंगे अच्छी तरीके से। इसकी डो बना, डो हम गूंदेंगे और जितनी अच्छी तरीके से आप आटा गूंदेंगे। एक बात याद रखिएगा, अगर ईस्ट आपकी नहीं फूले तो आप आगे का प्रोसेस नहीं कीजिएगा, क्योंकि उसका कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि फिर आपका आटा जो है, जो डो है वो फूलेगी नहीं। इसके बाद हम अच्छी तरीके से जैसे नॉर्मल आटा गूंदते हैं गूंदने लिया। अब हमने गूंदने के बाद इसमें कुकिंग ऑयल लगा देंगे और इसको साइडों में भी हम इसमें कुकिंग ऑयल लगा के अच्छी तरीके से लगाएंगे और अच्छी तरीके से पंचेस लगा के आपने आटा गूंदना है। इसके बाद ढक कर रख देंगे टू आवर्स के लिए, मतलब दो घंटे के लिए। और किसी कैबिनेट में रख दीजिएगा या बंद हुआ हुआ माइक्रोवेव में रख दीजिएगा या ओवन में रख दीजिएगा। ये दो घंटे के बाद देखें इस तरह से मेरी ये पूरा आटा फूल गया है। ये डबल से भी ज़्यादा हो गया है। देखें कितना सा आटा था और ये फूल के कितना कितना सारा हो गया। इसलिए आप पहले वाला स्टेप आपका ज़रूरी सही होना चाहिए कि अगर ईस्ट फूलेगी फिर ही आप आगे का प्रोसेस कीजिएगा। ये मेरा आटा जो है देखेंगे इस तरह से अगर आपका फूला है तो आपका पिज़्ज़े की जो डो होती है परफेक्ट बनेगी। इसको हम एक ट्रे में जो होती है उसमें फैला लेंगे और इसके बाद हम इसमें फोक की मदद से इसमें होल करेंगे। जब भी आप पिज़्ज़ा बनाएं तो ये स्टेप याद रखिएगा कि आप होल ज़रूर कीजिएगा फोक की मदद से। इसके बाद हमने डाला है पिज़्ज़ा सॉस। अभी मैं बाज़ार की पिज़्ज़ा सॉस डाल रही हूँ क्योंकि मैं इस वीडियो में आपको सिर्फ डो बनाना सिखा रही हूँ, इसलिए इस पर हम डाल देंगे पिज़्ज़ा सॉस। और आगे के स्टेप भी मैं आपको दिखाऊंगी। आगे के स्टेप आपकी मर्ज़ी के होते हैं, जो आप चाहें वो कर सकते हैं। अगर आपकी डो सही बनी है तो आप डिफरेंट तरीके से अपने पिज़्ज़ा एंजॉय कर सकते हैं।
बेसिक जो होती है, बेस जो होती है, वो पिज़्ज़े की डो ही होती है। इसके बाद जो होती है आपकी फेवरेट चीज़ों से आप उसको वो कर सकते हैं। अच्छा इसमें मैं डाली हूँ चिकन। मैंने चिकन तैयार कर कर रखी हुई थी चिकन और टिक्का चिकन बनाई थी मैंने। उसके छोटे छोटे पीस कर दिए हैं और आपको जो पसंद हो, जो कर कर कीमा पसंद हो या चिकन की बोटियाँ पसंद हो, जो पसंद हो उस स्टाइल में आप बना के इसमें डाल सकते हैं। ये अच्छी तरीके से मैंने सारे इसमें डाल दी है और इसके बाद हम वेजी डालेंगे अपनी पसंद की और ये है जेलोपिनो और ये ऑनियन, टमाटो, चिली, हर कोई अपनी पसंद की वेजी डाल सकता है। अच्छा मेरे बच्चों को वेजी नहीं पसंद तो मैं हाफ़ पिज़्ज़े में डालूँगी और हाफ़ पिज़्ज़े में नहीं डालूँगी। इस तरह कर कर आप डेकोरेट कर सकते हैं और बहुत अच्छा लगता है पिज़्ज़ा बनाने में, बहुत मज़ा भी आता है। और आप घर पर बनाने का फ़ायदा भी होता है कि आप आराम से जिस टाइम चाहें और दिल भर कर खा सकते हैं। बाज़ार में ये होता है कि थोड़ा एक्सपेंसिव हो जाता है और हर वक्त अवेलेबल नहीं होता। अगर आप डो बनाकर फ्रिज में रखी हुई होगी तो आप किसी भी टाइम आपने निकाला और जी बस टेन या फिफ्टीन मिनट्स तक अपने वो डो वाला बाहर रखा और जी पिज़्ज़ा बना लिया आपने। ये मैंने सारी वेजी डालने के बाद अब चीज़ सिलाए, चीज़ मैश करके डाली है, मोज़रेला चीज़ और चेडर चीज़। ये मोज़रेला और चेडर को मैंने मिक्स कर लिया था और ये सारी मैं इसके अंदर डाली हूँ। चीज़ का तो अपना ही मज़ा होता है, पिज़्ज़े में जितनी ज़्यादा चीज़ डालते हैं उतना ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। ये सारी मैं इसके अंदर डाल दूँगी जी और फिर हम इसको बेक करने के लिए रखेंगे। ये आ ऊपर से आप इसमें ऑलिव डाल दिए, ब्लैक ऑलिव डाल दिए मैंने। और हाँ ये जैसे मैंने बताया कि मैंने हाफ़ पीस में डाल रही हूँ ऑलिव। अच्छा ये मैंने कर दिया है। अब ओवन में रख दूँगी। ओवन में फिफ्टीन मिनट्स में रेडी हो जाएगा। फिर हीट कर लीजिएगा ओवन्स और इसके बाद आप रखेंगे तो आपका फिफ्टीन मिनट्स में बनकर ये मेरा रेडी हो चुका है। अब मैं आपको दिखाऊंगी इसकी डो जो कि बिल्कुल परफेक्ट बनी है और आपको इसको देख सकते हैं कि कितनी फूली है। ये मैं आपको पिज़्ज़ा निकाल कर दिखा रही हूँ। ये देखें, इसकी डो कितनी परफेक्ट बनी हुई है और आप इसको एंजॉय करें। Thank you watching this video. अल्लाह हाफिज़, अपना ख्याल रखिएगा। बाय।